Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आशीष जोशी और आज हम बात करेंगे buffers के बारे में। ठीक है, हम आज बफर पढ़ेंगे, buffer action पढ़ेंगे, buffer equation जिसे handerson hasselbach equation भी बोलते हैं वो हम पढ़ेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट topic है। पिछले topic में हमने बेसिक कंसेप्ट पढ़े थे इस एसिड और बेस के, वो आपको आई होप समझ में आ गए होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे buffers. थोड़ा सा बफर मैंने उस लेक्चर में भी आपको बताया हुआ था कि buffers क्या होते हैं, एक बार मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ। ठीक है, <clears throat> buffers क्या होते हैं? बफर वो सॉल्यूशन होते हैं जो रेजिस्ट करते हैं चेंज इन पीएच को। कहने का मतलब क्या है, जो पीएच को स्टेबल रहने देते हैं, उसको चेंज करने के रेजिस्ट करते हैं, मतलब चेंज नहीं होने देते। फॉर एग्जांपल ये कोई सॉल्यूशन है, इसका पीएच अगर है आठ, ठीक है, तो अगर ये buffer solution है, फॉर एग्जांपल एक तो ये नॉर्मल सॉल्यूशन है, एक ये buffer solution, ये है नॉर्मल सॉल्यूशन, ठीक है, और ये है buffer solution. दोनों में क्या डिफरेंस है? इसका पीएच जो है आठ से नौ हो सकता है, दस हो सकता है, कम भी हो सकता है, छः पाँच चार भी हो सकता है। अगर इसका पीएच आठ है और ये एक्चुअल में buffer solution है तो इसका पीएच आठ ही रहेगा। अब देखिए मैंने क्या बोल दिया, ठीक है, इसका पीएच चेंज नहीं होगा, उसे हम क्या बोलते हैं, buffer solution उसे हम बोलते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ buffer solution के बारे में। buffer solution कितने टाइप के होते हैं? देखिए, अगर आप बुक्स को उठा के पढ़ोगे, इंडियन राइटर्स की बहुत सारी ऐसी बुक्स हैं जिसमें buffer solution सिर्फ दो टाइप के दिए हैं, एसिडिक बफर और बेसिक बफर। लेकिन ऐसा नहीं है, जब आप स्टैंडर्ड बुक्स को उठा के देखोगे तो आपको buffer solution दो टाइप के मिलेंगे, लेकिन वो क्या क्या होंगे, सॉल्यूशन ऑफ सिंगल सब्सटेंस और दूसरा होगा सॉल्यूशन ऑफ मिक्सचर्स। अब देखिए, solution of single substance, solution of mixture. ठीक है, अगर हम सॉल्यूशन ऑफ सिंगल सब्सटेंस की बात करें, देखिए सॉल्यूशन ऑफ सिंगल सब्सटेंस कहने का मतलब क्या है, जो बुक की लैंग्वेज है वो तो मैं नी, नीचे नोट्स में दे दूंगा, अभी आप इसको समझिए, समझने की कोशिश कीजिए। ठीक है, वीक एसिड का सॉल्ट, या ऐसे लिख दो salt, salt of weak acid, या वीक एसिड और वीक बेस, ठीक है, इन दोनों के सॉल्ट का जो मिक्सचर होता है उसे हम बोलते हैं single solution of single substance. अब बताइए मैंने क्या बोल दिया। ठीक है, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से आप समझ जाओगे। जैसे अमोनियम एसिड है C H three C O O N H four, अब, अब इसको अगर आप ध्यान से देखो, एग्जाम्पल से आप ये समझ जाओगे, इसको अगर आप ध्यान से देखो, ठीक है, इसमें दो चीज़ें हैं, एक है C S three C O O और दूसरा है N H four. C S three C O O आया है कहाँ से, C H three C O O H से। जब इसकी रिएक्शन हम वाटर के साथ करेंगे तो ये C S three C O O negative ion देगा और प्लस पॉजिटिव एच पॉजिटिव या एच थ्री ओ आयन दे देगा, एच थ्री ओ आयन भी दे देगा, ठीक है। तो यहाँ से आया है ये, और ये एन एच फोर कहाँ से आया है, N H four O H ammonium hydroxide, ये किससे आया है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड से आया है, ठीक है। तो ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या है, आपने पिछले मैंने नोट्स, नोट्स दिए हैं, दिए हुए हैं नीचे, ठीक है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या है, उसमें लिखा हुआ है वीक बेस, वीक बेस, और C S three C O negative क्या है, वीक एसिड। अब देखिए, ये देखिए, तो क्या हो गया, वीक एसिड का सॉल्ट, ठीक है, और वीक बेस का सॉल्ट मिलके क्या बन गए, एक बफर का एग्जाम्पल बन गया, ठीक है। तो ये है आपका example single, uh, solution of single substance का, ठीक है। अब हम बात करते हैं दूसरा, यहां आ जाएंगे आपके जो आपने बोला दो टाइप के होते हैं, ठीक है। यहां पर आ जाएंगे, पहला है एसिडिक बफर। अच्छा, मैं यहाँ पर ये लिख देता हूँ सॉल्यूशन ऑफ सिंगल सब्सटेंस, ठीक है, समझ गए आप क्या होते हैं। एग्जाम्पल लिख देता हूँ C S three C O O N H four, bracket में भी लिख देता हूँ अमोनियम एसिटेट, ठीक है, ये हो गया। फिर है एसिटिक, एसिडिक, एसिडिक क्या है, एसिडिक बफर और बेसिक बफर, एसिडिक बफर और बेसिक बफर। अब ध्यान से समझना, एसिडिक बफर क्या होते हैं, आपने डेफिनेशन में पढ़ा होगा, it's a mixture of weak acid and its conjugate base और weak base and its conjugate acid. ऐसा नहीं, ऐसा है डेफिनेशन, लेकिन उसको अब और अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। एसिडिक बफर क्या होते हैं प्रैक्टिकली बता रहा हूं। एसिडिक बफर वो buffers होते हैं जो मिक्सचर ऑफ, ठीक है, किससे बनते हैं, क्योंकि सॉल्यूशन ऑफ मिक्सचर है तो मिक्सचर से बनेंगे, ठीक है, mixture of weak acid and, अब ध्यान से समझना, weak acid and its salt with, अब बताइए, स्ट्रॉन्ग बेस, यह है इसकी actual definition, weak acid and its salt with strong base. और दूसरा बेसिक बफर क्या होते हैं? Weak base and its salt, its salt with, with strong acid, strong. अब बताइए मैंने क्या बोल दिया यहाँ पर, ठीक है, एग्जाम्पल से आप समझ जाएंगे। मतलब एसिडिक बफर क्या है? एसिडिक बफर है वीक एसिड और उसका सॉल्ट। जैसे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, बोर्ड थोड़ा सा मुझे छोटा लग रहा है इसलिए थोड़ा आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, किसके एग्जाम्पल की, एसिडिक बफर के एग्जाम्पल की, तो C H three C O O H plus C H three C O O N A, यह है एसिडिक एसिड का एग्जाम्पल। और भी हो सकते हैं H C O O H plus, चलो पहले खैर एक एग्जाम्पल को समझो वरना आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। अब इसको आप ध्यान से समझिए, ये इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। एग्जाम्पल समझ जाओगे, आपको डेफिनेशन याद करने की जरूरत नहीं, आप ऐसे ही समझ जाओगे, ठीक है। कंजुगेट बेस क्या होते हैं वो भी आप समझ जाओगे। अब देखिए वीक एसिड, एसिटिक एसिड क्या है? वीक एसिड है, ये आपको पता है। एसिटिक एसिड क्या है? एक क्या है? वीक एसिड, वीक एसिड, ये ध्यान रखना। एसिटिक एसिड क्या है? C H three C O O H, ठीक है, ये क्या है? वीक एसिड है, ठीक है। अब हमने क्या पढ़ा? Weak acid and its salt with strong base, weak acid and its salt, ये है सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस। अब ये स्ट्रॉन्ग बेस कैसे हुआ? ये Na कहां से आया है? NaOH, Na positive plus OH negative, यहां से ये Na आया है, तो ये क्या हो गया? ये NaOH क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस से आया है, ठीक है, इसलिए ये क्या है? Weak acid and its salt with strong base. अब बताइए मैंने क्या बोल दिया यहाँ पर, आप समझ में, आपके समझ में आया? एसिडिक बफर क्या होते हैं? Weak acid and its salt with strong base, as simple as that. और सेम वही बेसिक बफर क्या होते हैं? अब इसमें रख, ध्यान ये रखना कि एसिडिक बफर में जो एसिड होते हैं वो वीक होते हैं, बेसिक बफर में जो बेस होते हैं वो वीक होते हैं। बेसिक बफर क्या होते हैं? Weak base and its salt with strong acid, इसका उल्टा, डस्टर का है, इसका उल्टा, जैसे ये आपके समझ में आ गया। अब इसका एग्जाम्पल यहां दे देता हूं मैं दोबारा से, ठीक है, कहां गया? बेसिक बफर का एग्जाम्पल दे देता हूं, क्या होगा? बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे N H four O H plus N H four C L. तो इसमें क्या है, अब देखिए, अब समझिए बात को, इसमें क्या सीन है। एन एच फोर ओ एच क्या है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। क्या होता है, वीक बेस, अमोनियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है, वीक बेस, ठीक है। और अब हमने क्या पढ़ा, weak base and its salt, ये इसका सॉल्ट है अमोनियम सॉल्ट, ठीक है। N H three plus hydrogen is equals to N H four ammonium salt, ठीक है। खैर अच्छा ये हो गया, पॉजिटिव आएगा, ये हो गया, ठीक है। और ये सी एल कहां से आया है, hydrochloric acid H positive plus C L negative. H C L क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड। अब आ गया ना, क्या बना, weak base and its salt, weak base and its salt with strong acid. अब बताइए, इतनी सिंपल सी डेफिनेशन है इसकी। और ये पेपर्स में पूछा जाता है, इंटरव्यू में पूछा जाता है, और बहुत हम लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, कि हमारे हमने कंसेप्ट नहीं समझा, हमने रट लिया कि weak acid and its conjugate base, weak base and its conjugate acid. नहीं, क्या है उसको ध्यान से समझना। अब ये समझ में आ गया आपके, ठीक है। अब आप ये कभी नहीं भूलोगे। अब हम पढ़ेंगे इसकी कुछ प्रॉपर्टीज। कुछ प्रॉपर्टीज अगर हम आगे भी पढ़ेंगे, मैं मैं ऐसे ही बता देता हूँ आपको। देखो क्या होता है, प्रॉपर्टीज हैं, प्रॉपर्टीज इजी है ये तो, इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी जो buffers की क्या होनी चाहिए, ऑफ buffers, ठीक है। पहली प्रॉपर्टीज तो क्या होनी चाहिए कि स्टेबल होना चाहिए भैया, साफ सी बात है। स्टेबल होना चाहिए मतलब ऐसा ना हो कि खुद ही buffer solution ही अनस्टेबल है, स्टेबल होना चाहिए, स्टेबल। दूसरा क्या है, अगर हम इसमें थोड़ी अमाउंट में एसिड और बेस डाल देंगे, अपॉन या ऑन, ऑन, अरे यार, on addition, addition of small quantities of acid and base, bracket में आ जाएगा स्मॉल क्वांटिटीज, ठीक है। अगर हम थोड़ी अमाउंट में उसमें एसिड और बेस डालें तो इसमें डज नॉट चेंज, चेंज नहीं होना चाहिए। अब बताइए मैंने क्या बोला, अगर हम इसमें बहुत कम अमाउंट में एसिड और बेस डालेंगे तो इसको चेंज नहीं होना चाहिए, तभी तो वो बफर है। तीसरा, अगर हम इसको एक स्पेसिफिक टाइम के लिए रख रहे हैं, मतलब सेवन डेज़ के लिए रख दिया, फिफ्टीन डेज़ के लिए रख दिया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि इसकी जो कैपेसिटी है वो चेंज हो जाए, इसका पीएच जो है चेंज हो जाए, ठीक है, इसका पीएच जो है स्टेबल रहना चाहिए। ये तीन प्रॉपर्टी तो मेन है, जो मोस्ट इंपोर्टेंट तीन प्रॉपर्टी है जो होनी ही होनी चाहिए किसी बफर में। आपके समझ में बात आ गई है, ठीक है। अब हम पढ़ रहे हैं अब हम पढ़ रहे हैं buffer action. अब हम पढ़ेंगे buffer action. Buffer action क्या होते हैं? buffer action ये होता है कि जब हम किसी बफर में स्मॉल क्वांटिटीज में एसिड और बेस डाल देते हैं तो एक्चुअल में बफर कैसे खुद को, मतलब कैसे वो पीएच को बनाए रखता है, क्या करता है बफर, buffer action, मतलब बफर का एक्शन हम इसमें डेरिवेटिव फॉर्म में करेंगे। प्रैक्टिकल फॉर्म में भी बता रहा हूँ, डेरिवेटिव फॉर्म। प्रैक्टिकल फॉर्म में क्या है? प्रैक्टिकल फॉर्म ईजी है। प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल में हम क्या कर रहे हैं, हमने एक जार लिया, अब ध्यान से समझिए, इसमें हमने बफर डाला, बफर में हमने वाटर डाला, ठीक है, बफर वाटर का मिक्सचर डाल दिया हमने। उसके बाद फिर हमने इसमें थोड़ी अमाउंट में क्या डाला, एसिड डाला एंड बेस डाला। सॉरी यहाँ पर मैं गड़बड़ कर रहा हूँ, इसको हमने पहले हमने बफर डाला, फिर इसमें वाटर डाला, फिर हमने इसका पीएच चेक किया। फर्स्ट टाइम में हमने इसका पीएच चेक किया, लेट से इसका पीएच आया 9 फॉर एग्जाम्पल, या इसका पीएच आया 4, ठीक है। अब हमने क्या किया, अब इसमें हमने थोड़ी अमाउंट में फिर से एसिड डाल दिया, एसिड भी डाल दिया या बेस डाल दिया, दोनों में से कुछ भी डाल दिया, ठीक है। फिर दोबारा हमने फिर इसका पीएच डाल, पीएच चेक किया, तो वो पीएच 4 ही आना चाहिए। अगर वो 4 नहीं आ रहा है तो क्या है, कुछ दिक्कत है, कुछ घोटाला किया है बफर बनाने में, वो बफर सही नहीं बना है, ठीक है। ये तो मैंने आपको प्रैक्टिकल बता दिया, ठीक है। अब इसको आप डेरिवेटिव फॉर्म में कैसे करोगे, कैसे प्रूफ कैसे करोगे, डेरिवेशन मतलब आप प्रूफ करोगे इसको, जैसे फिजिक्स में आप करते थे, ठीक है। देखो बहुत इजी है, कुछ नहीं है इसमें, आप डरिए मत बिल्कुल। हम एक एसिड ले रहे हैं, पहले हम एसिड, एक सॉरी हम एक बफर ले रहे हैं। बफर हमने क्या लिया, कुछ भी ले लो, सी एच, जो हमने अभी एग्जांपल लिया था, C S three C O O H plus C S three C O O N A, ये हमने लिया। अब ध्यान से समझिएगा सिचुएशन, ठीक है। अब हमने इसमें, मैंने आपको क्या बोला, हमने एक बीकर लिया, बीकर में हमने बफर लिया, बफर में हमने वाटर डाला। अब हो ये इसी जार में रही है, प्रैक्टिकल इसी जार में हो रहा है, ठीक है। अब जैसे ही हमने इसमें वाटर ऐड किया, हमने इसमें क्या ऐड किया, वाटर ऐड किया, तो क्या चेंजेस आएंगे, पहले इसको ले लें क्योंकि एक साथ तो हम दिखा नहीं सकते। तो पहले इसमें क्या होगा, ये क्या है, ये क्या है, वीक बेस है, तो C S three C O O H किसमें क्यों हम वाटर डाल रहे हैं, प्लस एच टू ओ, तो क्या हो जाएगा C H three C O O negative plus H H three O positive. H three O कैसे हुआ, ये टूटा C S three C O O, ये किसमें टूटेगा, C S three C O O plus H positive में, ये एच पॉजिटिव इसके साथ रिएक्ट करके एच थ्री ओ बना देगा। या इसको आप ऐसे, आपको अगर कंफ्यूजन हो रही है तो आप सीधे ये समझ लीजिए, ठीक है, एच थ्री ओ, दो एच ये हैं, एक ये है, तीन हो गए ओ, एच थ्री ओ, ठीक है, हाइड्रोनियम आयन। ये हो गया आपका समीकरण एक, इक्वेशन फर्स्ट। उसके बाद आपने क्या किया, दूसरा, दूसरा आपने क्या किया, दूसरा आपने क्या किया, फिर आपने इसको लिया। अब ये क्या है, ये NaOH स्ट्रॉन्ग बेस है, ये फुल्ली डिसोशिएट, ये मैंने गलत बोल दिया, ये पार्शियली डिसोशिएट, फुल्ली डिसोशिएट नहीं होगा क्योंकि वीक है, कमजोर है, ठीक है, पूरी तरीके से नहीं बनेगा। अब इसको हमने किया C H three C O O N A plus water डाल दिया, अब ये हंड्रेड परसेंट डिसोशिएट होगा। क्यों? क्योंकि भैया स्ट्रॉन्ग बेस से आया है, एन ए ओ एच आ रखा है स्ट्रॉन्ग बेस से, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, C H three C O O negative plus N A positive, equation two. अब इसमें आप क्या देखोगे, ये इसके अंदर हो रही है जार के अंदर रिएक्शन। जब ये रिएक्शन हो रही है तो आपको पता है कॉमन आयन इफेक्ट, ये भी कॉमन आयन है, ये भी कॉमन आयन है, ये भी इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है। इसका मतलब क्या है, हमको इसमें कुछ गणित नहीं लगानी, हमको ये सोचना है कि इस जार में जब ये सब रिएक्शन हो रही है तो इसमें जो C H three C O O negative के जो आयन है वो बहुत सारे हैं जो फ्रीली घूम रहे हैं, ठीक है। इसमें C H three C O O negative ion की जो कंसंट्रेशन है वो क्या हो गई है, बढ़ गई है, इंक्रीज हो गई है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, पहले हम एसिड डालेंगे, अपॉन एडिशन एसिड। हम कौन सा एसिड डालेंगे, लेट से हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल दिया, एच सी एल है, एच सी एल की वाटर, ठीक है छोड़ो, एच सी एल हमने डाल दिया। जब हम एच सी एल डालेंगे तो इधर तो वाटर है, तो एच सी एल वाटर के साथ रिएक्ट करेगा, तो क्या बनाएगा, क्या बनाएगा, H positive plus C L negative बनाना चाहिए था, वाटर भी है, तो क्या बना देगा, एच थ्री ओ, वही hydronium, H three O positive plus C L negative. जो ये एच थ्री ओ पॉजिटिव है ये किसके साथ रिएक्ट करेगा, किसके साथ रिएक्ट करेगा, इसके साथ। क्यों? क्योंकि ये घूम रहे हैं ना ऐसे, ये नल्ले घूम रहे हैं वहां इस बीकर में ऐसे घूम रहे हैं ये लोग फ्रीली, मतलब इसकी कंसंट्रेशन बढ़ गई है, तो ये सीधे जाके इसके साथ रिएक्ट करेगा। किसके साथ, C H three C O negative के साथ क्या रिएक्ट करेगा, एच थ्री ओ प्लस। तो क्या बनेगा, क्या बनेगा, C H three C O O H plus plus H two O बना। तो इससे क्या प्रूफ हुआ, इससे प्रूफ हुआ ये, अब ध्यान से समझिएगा, और ये सेम है, जो हमने यहां से लिया था वही हमें लास्ट में मिला। इसका मतलब अपॉन एडिशन ऑफ एसिड कोई भी चेंज नहीं हुआ, एज सिंपल एज दैट। बहुत ईजी है, आपको समझ में आया। हमने एसिड, हमने सिंपल एक बफर लिया, हमने क्या लिया, बिल्कुल आप कंफ्यूज मत होना, इसमें हमने बफर लिया, ठीक है, बफर लिया। सबसे पहले हमने इसमें वाटर, वाटर तो हम इसमें डाल रहे हैं प्रैक्टिकली, लेकिन हमको इसको डेरिवेटिव फॉर्म में भी तो दिखाना है।
तो हमने इसमें क्या C S three C O O H लिया, उसमें हमने वाटर डाला, वाटर डालने के बाद दोनों अलग हो गए, ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, ये क्वेश्चन फर्स्ट होगी। दूसरा ये क्या है, फुल्ली डिसोशिएट हो रहा है, ठीक है। C S three C O O N A क्यों डिसोशिएट हो रहा है, क्योंकि ये सोडियम भैया कहाँ से आए हैं, बेस के वहाँ से आए हैं, ठीक है। तो इनको क्या करा, ये C S three C O O negative plus N A positive, ये क्वेश्चन सेकंड हो गया। अब हमको पता है कि ये क्या है, कॉमन आयन इफेक्ट, ये पढ़ा रखा है मैंने बढ़िया तरीके से, नहीं पढ़ा है तो मेरी वीडियो देखना लिमिट टेस्ट ऑफ क्लोराइड, उसमें मिल जाएगा आपको, ठीक है। नहीं भी मिलेगा कोई बात नहीं, नहीं भी आया कोई दिक्कत नहीं। आप ये देखो इसमें C S three C O H है, इसमें भी C S three C O H है, तो ये C S three C O H क्या है, ये इनका कंसंट्रेशन बढ़ गया है इस बीकर में, रिएक्शन तो इस बीकर में ही हो रही है ना। तो फिर हमने इसमें एसिड डाल दिया, एसिड कौन सा डाला, एच सी एल डाला, कुछ भी और भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो एच सी एल वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बना देगा, हाइड्रोनियम आयन बना देगा। हाइड्रोनियम, हाइड्रोनियम आयन को हम क्या करेंगे, इसके साथ रिएक्ट करेंगे। क्यों, क्योंकि यही तो घूम रहा है और तो सब हो चुका है इनका काम। तो इसके साथ हम वाटर की रिएक्ट करेंगे तो हमारे को वही मिलेगा जो हमने लिया था। तो इससे ये प्रूफ हुआ कि अपॉन एडिशन ऑफ एसिड, अभी बेस नहीं किया, अब बेस करेंगे कोई भी, अब बेस के साथ, अब देखो, अब ध्यान से समझना, अब बेस के साथ एसिड हमने कर दिया। अब अगर हम बेस को डालें इसमें, बेस लेट से हम स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस ले रहे हैं, हमने पहले एच सी एल लिया था, H C L strong acid है, एच एन ओ थ्री भी ले सकते हैं, ठीक है, कुछ भी ले सकते हैं, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। बेस भी हमने एन ओ एच डाल दिया फॉर एग्जांपल, एन ओ एच भी स्ट्रॉन्ग बेस है, एन ओ एच डिसोसिएट होगा किसमें, N A positive O H negative. अब देखिए, अब समझना ध्यान से, ठीक है, N A positive O H negative में जो ये ओ एच है ये रिएक्ट करेगा किसके साथ, ये जो ऐसे घूम रहे हैं इनके साथ करेगा क्या, कैसे करेगा भाई, C S three C O O negative plus O H negative, क्या इनकी रिएक्शन पॉसिबल है, ये निगेटिव और निगेटिव की रिएक्शन पॉसिबल है, नहीं, रिएक्शन नहीं पॉसिबल है। तो इसकी रिएक्शन किसके साथ होगी, एच थ्री ओ पॉजिटिव के साथ। इसकी रिएक्शन किसके साथ होगी, एच थ्री ओ पॉजिटिव के साथ, एच थ्री ओ पॉजिटिव। तो ये क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, दो मोल हाइड्रोजन वाटर के बाहर निकल जाएंगे। तो दो मोल वाटर के बाहर निकल गए, इसमें कोई कुछ भी ऐड ऑन या रिमूव नहीं हुआ। तो इसका मतलब क्या है कि बेस का भी अगर हम डालेंगे, बेस को भी अगर हम डालेंगे, इंक्लूड करेंगे, तो क्या होगा, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। किसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इस पर्टिकुलर सॉल्यूशन में। इससे हेंस प्रूफ, इति सिद्धम, हम लिखते थे ना हिंदी में, इति सिद्धम, हेंस प्रूफ्ड। अब बताइए, हमने प्रूव कर दिया कि भैया आप इसमें अगर स्मॉल क्वांटिटी में एसिड और बेस डाले हो तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, खत्म बात। ये आपकी होगी buffer action. अब है buffer equation, बहुत इंपॉर्टेंट है, आ, आ सकती है पेपर में, बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड ईयर में भी आप पढ़ोगे इसको, इतना इंपॉर्टेंट है। अभी पढ़ लोगे तो वहां आप बोलोगे हमें आता है, ठीक है। buffer equation, इसको पढ़ेंगे बफर इक्वेशन। और इसका एक नाम और है henderson hasselbach, कोई इसको बैच पढ़ता है, कोई इसको बैक पढ़ता है। इक्वेशन एच है ये, ठीक है, इक्वेशन। हो सकता है मैंने स्पेलिंग गलत लिखी हो, ठीक है, क्योंकि मेरी इंग्लिश में अपनी पर्सनल स्पेलिंग चलती है, ठीक है, ठीक है, तो आप स्पेलिंग देख लीजिएगा उसमें से। तो henderson hasselbach equation ये क्या है, ये एक इक्वेशन है। इस इक्वेशन से आपको कैसे हम एसिड और बेस को कैलकुलेट करते हैं, buffers को कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, वो पता लग जाएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट topic है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम दो चीज़ें देखते हैं। पहले हम एसिडिक बफर की बात करेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब डेरिवेशन बता रहा हूँ मैं, एसिडिक बफर, ठीक है, एसिडिक बफर की बात करेंगे। एसिडिक बफर की बात हम कैसे करेंगे, मान लो ये एक buffer solution है, क्या है, एच ए, ठीक है, एच ए क्या है, एक बफर है, मतलब फुल्ली, मतलब वो है, ठीक है, ठीक है, एसिड है फॉर Example, acid. Acidic buffer की बात करें तो हमें एसिड, वीक एसिड है, एच किसमें टूटेगा, H positive plus A negative, A negative क्या है, इसका सॉल्ट है। अभी आप ध्यान रखना बात को, ठीक है। ये जो है इंपॉर्टेंट बात है, जो इंपॉर्टेंट बात है वो उस-, उसको मैं यहाँ लिख दूंगा ताकि बाद में आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्या बात है, इंपॉर्टेंट बात ये है कि, इंपॉर्टेंट बात ये है कि एच ए क्या है भैया, एसिड, और ए पॉजिटिव, सॉरी ए नेगेटिव क्या है, क्या है, सॉल्ट, ठीक है, ओके। आगे करते हैं। अब हमने क्या करा, इसको हमने एच, अब आप एक चीज यहाँ पर डिसोसिएशन कांस्टेंट पी के ए आपने पढ़ा है, ये फॉर्मूला है, डिसोसिएशन फॉर्मूला है कांस्टेंट, ठीक है, कांस्टेंट। मेरी स्पेलिंग पे आप ध्यान मत देना, हाँ, बिल्कुल मैंने पहले ही बता दिया आपको। Constant P K A is equals to होता है कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट अपॉन, या प्रोडक्ट कंसंट्रेशन, एक ही बात है, product concentration upon reactant concentration, reactant product की कंसंट्रेशन बट्टे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। ये फॉर्मूला हम यहां पुट कर देंगे, P K A is equals to P K, P K A is equals to product की कंसंट्रेशन, ये प्रोडक्ट है, ये रिएक्टेंट है, प्रोडक्ट मतलब जो बन गया है, ठीक है, क्या है, H positive plus A negative upon reactant, ये एच ए आ गया इतना, कोई दिक्कत है इसमें? कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब वज्र गुणा अपॉन वन करेंगे, आपने वज्र गुणा पढ़ा है ना, P K A is equals to, इसको अगर अपॉन वन करें तो इसका गुणा यहाँ होगा, इसका गुणा यहाँ होगा। अब यहाँ अपॉन वन तो है नहीं, कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो इसका गुणा यहाँ होगा, तो क्या हो जाएगा, इसका गुणा यहाँ कर दो पहले, किसी कुछ भी कर दो यार, H positive plus A negative is equals to P K A into, ऐसे कर दो, इंटू एच ए, ठीक है। कोई दिक्कत है यहाँ तक? कोई किसी को कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या होगा, ये जो एच, अब अब देखिए, अब समझिए मैं क्या बोलूंगा, ये जो एच है इसको हम एच पॉजिटिव निकाल, एच, अब हम एच पॉजिटिव ही क्यों निकाल रहे हैं, ए नेगेटिव क्यों नहीं निकाल रहे हैं, क्योंकि हमको इसका क्या करना है, अभी हम आगे इसका लॉग लेंगे। एक बार आप पूरी डेरिवेशन देखो फिर आपके समझ में आ जाएगा चीज, ठीक है। अब अगर हम एच पॉजिटिव निकालेंगे तो ये इसके नीचे चले जाएगा। अब देखिए P K A into H A upon A negative, ठीक है, ए निगेटिव। अब देखिए, अब समझिए चीज को। अब यहां पर हम क्या कर रहे हैं, बोर्ड थोड़ा छोटा हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, इसको आप ध्यान रखिएगा, यहाँ लिख दिया मैंने। अब हम क्या कर रहे हैं इसमें, अब यहां पर हम दोनों साइड इसका लॉग ले रहे हैं। लॉग क्यों ले रहे हैं, क्योंकि आपने पढ़ा होगा ट्वेल्थ में पीएच क्या होता है, negative log of OH ion, यही होता है, negative log of hydrogen ion, जो hydrogen ion, negative logarithm of hydrogen ion is known as pH, ठीक है, ये आपने पढ़ा है ना, इसलिए हम यहाँ पर क्या ले रहे हैं, लॉग ले रहे हैं। लो log H positive is equals to, अब देखिए लॉग, अब यहां पर क्या है, ये ब्रैकेट है। अब हम यहां पर ऐसा क्यों कर रहे हैं ये मैं फिर बताऊंगा। पी के ए, ठीक है, पी के ए इंटू, क्योंकि इंटू है ना बीच में, एच, अब इसको हम इसके नीचे ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं वो अभी फिर पता लगेगा आपको। <coughs> ये तो डिसोसिएशन कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, इसको इसके नीचे हम नहीं रख रहे हैं कुछ भी, क्योंकि ये कांस्टेंट है, नियतांक है, ठीक है, हिंदी में। H A upon A negative. अब देखिए, अब यहां पर एक फॉर्मूला लगेगा, अगर आपने पढ़ा है तो। फॉर्मूला क्या है, log A into log B is equals to log A plus, sorry मैंने गलत बोला, log A into B, log A into B is equals to log A plus log B। यहां पर log A, यहां पर A plus B, log A plus B, तो A plus B, A क्या है P के A, B क्या है, ठीक है, A H A upon A negative. अब यहां पर आप इसमें इसको लगा दो, इसको अब देखिए log H positive is equals to log A plus log B, log A log P K A plus. अब अगर हम log नहीं लगाते, यहाँ पर कुछ और चीज़ होती, x होती, तो अगर यहाँ पर x a प्लस b होता या a इंटू बी होता तो हम उसको x a into x b करते, लेकिन यहाँ पर क्या है, log लगा हुआ है और अंदर इंटू है, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। अब देखिए मैंने क्या बोला, ये फॉर्मूला है यहाँ पर इसको, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, log P A plus log H A upon A negative. अब देखिए मैंने, अब देखिए मैं क्या बोलूंगा, log A H positive मैंने क्या बोला था अभी, नेगेटिव, अच्छा सॉरी मैंने इसको अभी नेगेटिव नहीं करा। अब क्या करेंगे हम, यहाँ तक समझ में आ गया, कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, इसको नेगेटिव कर देंगे। क्यों? क्योंकि हमको पता है negative log of H ions is equals to P H, तो हमको तो पी एच निकालना है ना, हम तो बफर पढ़ रहे हैं तो पी एच तो निकलेगा ही उसमें, तो इसको माइनस कर देंगे। जैसे ही हम माइनस कर देंगे अंदर के सब चीज़ माइनस हो जाएगा, एक्सेप्ट ए आयन, आयन माइनस नहीं होंगे, सिर्फ साइन माइनस हो जाएंगे। Negative log H positive is equals to negative log P K A minus log H A upon A negative. अब देखिए, अब हमको पता है, चीज हमको पता है, ठीक है, हमको क्या पता है, अब मैं इसका रिवाइज भी नहीं करवा सकता क्योंकि इतना लंबा ये topic हो गया। हमको पता है कि negative H positive, negative log H positive क्या होता है, पीएच होता है। तो ये हो जाएगा pH is equals to negative log K A क्या होता है बताओ, नेगेटिव लॉग के ए क्या होता है, P K A minus negative log K A होता है पी के ए, ठीक है, minus log H A upon A negative. Log H A कितना है, जब हमने पढ़ा, मैंने अब बोला था ना मैंने उसमें ये याद रखना है, एसिड अपॉन ए नेगेटिव क्या है, साल्ट, ठीक है। तो ये हो गया एसिड अपॉन साल्ट, ठीक है। तो ये क्या बन गया, pH is equals to, अब ये आपका बन गया। अब इसको भी आप अगर और अच्छे से आ, लिखना चाहते हो तो आप एक चीज और कर सकते हो, इसका साइन चेंज कर दो। लॉगरिथम में क्या होता है, अगर आप इसके, इसको ऊपर इसको नीचे कर दो तो ये साइन चेंज हो जाता है। आप ऐसे भी लिख सकते हो, it's not a big issue, but P K A plus log salt upon acid. अब देखिए ये हो गया इसका ये इक्वेशन जो हमको चाहिए थी, ये हमको ये इक्वेशन मिल गई। इस इक्वेशन के थ्रू हम जो है आगे सारी चीजें जो है सॉल्व करते हैं, ठीक है।
अब देखिए, अभी तो हमने एसिड के बारे में पढ़ा था, ठीक है। अब सेम यही फॉर्मूला हम बेस में भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर handerson hasselbach equation आ गई तो आप जो है एसिड, एक एसिड को लिख के भी छोड़ सकते हो, लेकिन मैं आपको फिर भी बता देता हूँ, बेस का भी बता देता हूँ, ठीक है, वरना आप कहोगे इसने हमें आधा पढ़ा के छोड़ दिया, ठीक है। अब बेस, अब देखिए बेस, अब बेस में क्या है, हमने पहले एसिड में क्या था, H A is equals to, ठीक है, क्या हुआ था, H positive plus A negative, ये था एसिड, ये था इसका सॉल्ट, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, अब ये एच बी है, सॉरी ये ओ एच बी होगा, एच बी क्यों होगा भैया, ये तो बेस आ गया ना, अब O H B O H कर दो इसको आप, ठीक है, बी ओ एच कर दो। अब क्या हो जाएगा, एच पॉजिटिव किसमें हो जाएगा, O H negative plus B positive. आप बताइए, बाकी सब सेम है, इसमें ये सॉल्ट है और ये क्या है, बेस है, ठीक है, बाकी पूरा सेम है। मैं भी वो करके बताता हूँ आपके handerson hasselbach की भी जो एस, उसकी वो रिवाइज भी हो जाएगा, ये इसको याद रखो। बी ओ एच क्या है, बेस है, ठीक है, बी पॉजिटिव सॉल्ट है। अब देखिए, अब समझिए ध्यान, अब हमने क्या बोला था, dissociation constant P K A, P K A is equals to, P K A is equals to, P K A नहीं होगा, P K B, K B dissociation constant, उसमें भी मैंने शायद पी के ए लिखा था, P K A is equals to concentration of product upon concentration of reactant, जो मैंने लिखा था, पी नहीं होगा उसमें, के ए होगा, क्योंकि डिसोसिएशन कांस्टेंट के ए होता है, ठीक है। खैर कोई दिक्कत नहीं है उसमें, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से आप समझिएगा, हमने क्या पढ़ा, अब बेस पढ़ रहे हैं हम, बेस को अब बेस के हिसाब से करेंगे हम, ठीक है, बी ओ एच, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या आ जाएगा, डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या आ जाएगा, <coughs> वहां पर क्या था, के ए था, यहाँ पर के बी हो जाएगा, ठीक है। के बी इक्वल्स टू हमको फॉर्मूला पता है क्या है, concentration of product upon concentration of reactant, ठीक है। प्रोडक्ट क्या है, O H negative plus B positive upon B O H. अब हमने क्या करना है, वज्र गुणा करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है। कैसे करेंगे, O H negative plus B positive is equals to K B into B O H, या इसको आप ब्रैकेट में कर लो अगर आपको इंटू लिखना अच्छा नहीं लग रहा है तो, ठीक है। अब आपने जैसे उसमें एच पॉजिटिव निकाला था, इसमें आप क्या करोगे, O H negative is equals to, ये इसके नीचे चले जाएगा, ठीक है। ये तो आपको बेसिक मैथ्स टेंथ में आपने पढ़ी होगी। तो क्या हो जाएगा, K B into B O H upon B positive. अब आप क्या करोगे, लॉग ले लोगे दोनों ओर, ठीक है। लॉग कैसे लोगे, log O H is equals to log K B into B O H upon B positive, ठीक है। अब आप क्या करोगे, आपको पता है formula log A plus log A into B is equals to log A plus log B, तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, log O H negative is equals to क्या हो जाएगा, लॉग, अ, इसको आप क्या मानोगे, ए मानोगे, इसको बी मानोगे, इसको ये कांस्टेंट है तो इसको इसके नीचे कर देंगे आप, तो क्या हो जाएगा log K B plus log B O H upon B positive. अब देखिए मैंने क्या कर दिया, ठीक है। अब ये आपका आ गया, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसको नेगेटिव करना है, लॉग नेगेटिव ले लेंगे, log O H minus plus minus is equals to, हमने क्या लॉग लिया है ना, नेगेटिव किया है तो सब नेगेटिव हो जाएंगे, negative log K B minus log B O H upon B positive, ठीक है। समझ में नहीं आ रहा है तो नीचे कमेंट करना कि मुझे समझ में नहीं आया, तुमने क्या बकवास करी, मुझे कुछ समझ में नहीं आया, आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद अब आपको अब, अब यहाँ पर ध्यान रखें, अब समझना बात को। अब मैं क्या बोलूँगा, हमने पहले क्या पढ़ा था, minus log H positive is equals to क्या था, पी के, सॉरी पी एच। वैसे ही minus log O H negative क्या हो जाएगा, पी ओ एच। पी एच है जैसे वैसे पी ओ एच है। अब देखिए P O H is equals to minus log K A क्या था, पी के ए, वैसे ये क्या हो जाएगा, पी के बी इज माइनस, अब log, log B O H, B O H क्या है, बेस, बेस अपॉन बी क्या है, salt, salt, P O H is equals to, अब ये बन गया, ये हो गया डेरिवेशन, लेकिन हम इसका साइन चेंज कर रहे हैं। इसको अगर हम ऊपर कर देंगे, इसको नीचे कर देंगे, ये साइन चेंज हो जाएगा। P K B, P K B plus log salt upon base, ठीक है, लॉग सॉल्ट अपॉन बेस तो आ गया। तो इसका मतलब क्या है कि हमारा जो है ये इक्वेशन हमारी आ गई।
ये इक्वेशन हमारी आ गई। तो जो हमारा handerson hasselbach equation है या handerson hasselbach equation है वो ये है, वो दो इक्वेशन आ गई। ये है बेस के लिए फॉर बेस, और वो जो थी वो एसिड के लिए थी, ठीक है। तो आज हमने डेरिवेशन पढ़ी, अब हम इसको रिवाइज भी नहीं कर सकते क्योंकि डेरिवेशन को रिवाइज करेंगे हम दोबारा पढ़ेंगे। तो बस मैं topic बता देता हूँ आज हमने क्या क्या पढ़ा है, ठीक है। आज हमने पढ़ा, आज हमने क्या पढ़ा, सिर्फ topic लिख रहा हूँ, ठीक है। आज हमने पढ़ा बफर, buffers क्या होते हैं, buffer solution, buffer solution क्या होते हैं हमने पढ़ा, ठीक है। क्या होते हैं buffer solution, जो रेजिस्ट करते हैं चेंज इन पीएच को, ठीक है, पीएच को चेंज नहीं होने देते। उसके बाद हमने पढ़ा टाइप्स, टाइप्स हमने क्या पढ़े, दो टाइप्स के होते हैं, एक सिंगल सॉल्यूशन और एक mixture of solution. Single solution क्या था, वीक एसिड और वीक बेस का मिक्सचर, और ये, ये क्या था, mixture of solution, mixture of solution, ये तो single substance, mixture of single, single substance, ठीक है। इसका एग्जांपल क्या था, C S three C O O, क्या एग्जांपल था इसका, C S three C O O H C O O N H three N H four, ammonium acetate, ठीक है। अब इसका क्या है, इसमें भी दो टाइप के होते हैं, एक एसिडिक बफर, एक एसिडिक बफर और एक basic buffer. Basic buffer, acidic buffer क्या होते हैं, mixture of weak acid with its salt with weak, mixture of weak acid and its salt with strong base. और बेसिक बफर क्या होते हैं, mixture of weak base and its salt with strong acid. अब बताइए मैंने क्या बोल दिया, आपके समझ में आ गया। उसके बाद टाइप्स हो गया, बफर हो गया, उसके टाइप्स हो गए। फिर हमने पढ़ा बफर, क्या पढ़ा, buffer action, बफर कैसे एक्ट करता है, हाउ। इसमें हमने प्रूफ किया कि भैया बफर जो है उसमें आप एडिशन करोगे थोड़ा तो बहुत कम अमाउंट। अच्छा, बीच में हमने एक चीज़ और पढ़ी थी, तीसरा बीच में, ये तो चौथा है, बीच में हमने एक चीज़ क्या पढ़ी थी, प्रॉपर्टीज, ये तो इंपॉर्टेंट है भाई, प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज में हमने क्या पढ़ा, तीन चीज़ें होनी चाहिए बफर में। क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, पहली, बफर जो है स्टेबल होना चाहिए, स्टेबिलिटी होनी चाहिए उसमें, स्टेबल होना चाहिए, ठीक है। दूसरा हमने पढ़ा कि अगर उसमें हम स्मॉल अमाउंट में एसिड और अगर बेस डाल रहे हैं तो ऐसा नहीं उसका पीएच चेंज हो जाए, पीएच चेंज नहीं होना चाहिए। और पांचवा था कि उसकी स्टेबिलिटी एक डिफाइंड टाइम तक होनी चाहिए, जैसे सेवन डेज अगर हम चाहते हैं तो सेवन डेज तक स्टेबिलिटी होनी चाहिए, फोर्टीन डेज चाहते हैं फोर्टीन डेज होनी चाहिए, वन मंथ होनी चाहिए, ठीक है। Upon depend upon the buffer कि वो बफर कौन सा है, ठीक है। ये तीन प्रॉपर्टीज। उसके बाद हमने पढ़ा buffer action. Buffer action में हमने प्रूफ किया कि कैसे बफर अपना एक्शन शो करता है। और पांचवी चीज हमने पढ़ी handerson hasselbach equation. इसमें हमने दो चीजें पढ़ी, फॉर बेसिक एसिड और एंड बेस, दोनों के लिए हमने पढ़ दिया।
ठीक है, तो आज की क्लास में हमने इतना पढ़ा और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। ठीक है, मेरा एक अनदर दूसरा चैनल भी है एजे आशु के नाम से, जिसमें मैं अपनी पर्सनल हॉबीज़, मेरी स्टोरी टेलिंग वगैरह वो करता हूँ। ठीक है, आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.